तो दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताऊंगा एक ऐसा तरीका जिससे आप अपने विंडोज़ के लैपटॉप को एंड्रॉयड फ़ोन से लिंक कर सकते हो, जो कि एक ऑफिशियल मेथड है। एंड लिंक करने के बाद आप अपने एंड्रॉयड के कॉल्स को डायरेक्टली विंडोज़ के लैपटॉप से पिक कर सकते हो, या फिर आप अपने एंड्रॉयड के नोटिफिकेशंस देख सकते हो, मैसेजेस देख सकते हो, कॉल्स वगैरह भी देख सकते हो, हिस्ट्री देख सकते हो, हर एक चीज़ विंडोज़ पे बैठे बैठे चेक कर सकते हो। तो आपको उठ करके फ़ोन चेक करने की ज़रूरत नहीं होगी, वहीं से रिप्लाई भी दे सकते हो नोटिफिकेशंस वगैरह के। तो कैसे ये करना है मैं आपको पूरा का पूरा गाइड करूंगा, लेकिन ये वीडियो थोड़ी सी लंबी हो सकती है और वैसे भी अच्छी चीज़ों में टाइम तो लगता है। तो लेट्स सी। तो सबसे पहले आपको अपने लैपटॉप पे Windows 11 में फ़ोन नाम से सर्च करना है। तो यहाँ पे एक एप्लीकेशन आ जाएगा फ़ोन लिंक। अगर ये एप्लीकेशन ना हो तो माइक्रोसॉफ्ट स्टोर पे मिल जाएगा, वहाँ से इंस्टॉल कर लीजिए। आप इस फ़ोन लिंक को ओपन कीजिए एंड यहाँ पे ऑप्शन आएगा दो, एंड्रॉयड या आईफोन किसे लिंक करना है। यहाँ पे हम लोग एंड्रॉयड को टच करेंगे एंड यहाँ पे आएगा एक क्यूआर कोड जिसे हमें स्कैन करना है। तो हम अपने फ़ोन का स्कैनर में जाएंगे एंड स्कैनर में जा कर के यहाँ पे हम लोग स्कैन करेंगे इस क्यूआर कोड को एंड उसके बाद ये खुल जाएगा प्ले स्टोर, जहाँ से इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेना है जो कि है लिंक टू विंडोज़। तो चलिए हम लोग इसे इंस्टॉल कर लेते हैं। इंस्टॉल होते ही यहाँ पे आ जाएगा कंटिन्यू का बटन, तो आपको इस कंटिन्यू के बटन पर टैप करना है। एग्रीमेंट पूछेगा, इसे आपको एग्री करना है एंड यहाँ पे link your mobile device and pc पे टैप करना है। ओके, उसके बाद ये क्यूआर कोड आएगा, जी हाँ कंटिन्यू करेंगे एंड फिर क्यूआर कोड को परमिशन दे करके यहाँ पे स्कैन कर लेंगे दोबारा। अब हमारा जो लिंक टू विंडोज़ एप्लीकेशन है वो यहाँ पे पूछेगा कोड, तो यहाँ पे आप देख रहे हो कोड आ गया। इस कोड को हमें यहाँ पे एंटर कर देना है जो भी कोड है। ओके, उसके बाद हम लोग करेंगे कंटिन्यू। अभी आपका अगर हो सकता है आईडी पूछेगा, अगर आपके लैपटॉप में आईडी डाला हुआ होगा पहले से तो बहुत अच्छी बात है, नहीं डाला होगा तो अभी पूछेगा तो आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मुझे अपने आईडी का पासवर्ड डालना है जो कि मैं यहाँ पे डाल दूंगा। सो, इससे हमारे फ़ोन में भी हमारा जो लैपटॉप में आईडी है माइक्रोसॉफ्ट का अकाउंट वो लॉगिन हो जाएगा। एंड अब हम नेक्स्ट प्रोसेस पे आएंगे, यहाँ पे करेंगे अलाउ ऑल द टाइम. हमेशा हम लोग परमिशन को अलाउ करेंगे ताकि ज़्यादा अच्छे से जो है ये काम कर सके। यहाँ पे डिवाइस लिंकिंग जो है कंप्लीट हो चुकी है एंड यहाँ पे देख रहे हैं प्रिपेयरिंग भी शुरू हो चुकी है। अब हम लोग डन पे टैप करेंगे। यहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा कि क्या आप कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो हम लोग यहाँ कंटिन्यू पे टैप करेंगे एंड अब ये आपको थोड़ा सा कुछ सिखाएगा कि कैसे काम करता है। एंड इस टिक को कर दीजिए कि जब भी आप अपने विंडोज़ लैपटॉप को ओपन करें तो फ़ोन लिंक ऑटोमेटिकली ओपन हो जाए, ताकि आपका फ़ोन ऑटोमेटिकली कनेक्ट हो जाए। ये नहीं कि बार बार आपको ये सॉफ्टवेयर ओपन करना पड़े फ़ोन से लिंक करने के लिए। तो ये टिक ज़रूर कर दीजिए। अब हम लोग गेट स्टार्टेड पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे बता रहा है आप क्या क्या टास्क कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, मैसेजेस भेज सकते हो, फोटोज़ भी देख सकते हो। अब हम लोग इसे स्किप करेंगे।
ओके, अब यहाँ पे हमें कुछ परमिशंस को सेटअप करना है। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग कॉल्स के लिए परमिशन सेट करेंगे। गेट स्टार्टेड पे टैप करेंगे, यहाँ पे गेट स्टार्टेड पे टैप करेंगे एंड फिर बिगिन पेयरिंग पे टैप करेंगे। अब यहाँ पे हमें ब्लूटूथ से कनेक्ट करना है, तो हम लोग सेटअप करेंगे एंड अपने फ़ोन का जो ब्लूटूथ है वो यहाँ पे इनेबल रखेंगे। ओके, अब जब ये यहाँ पे लिखेगा ना चेक योर डिवाइस, तो आपको अपना नोटिफिकेशन चेक करना होगा। जहाँ पे पूछेगा कि हमें कुछ परमिशन की ज़रूरत है, तो आप यहाँ ओपन पे टैप करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे ब्लूटूथ का परमिशन मंगाएगा, अलाउ ऑल द टाइम पे टैप कर देंगे, फिर अलाउ करेंगे एंड अब हमारा जो ब्लूटूथ है वो कनेक्टेड हो जाएगा, पेयर हो जाएगा हमारे लैपटॉप से। ये मांगेगा तो हम यहाँ यस कर देंगे, फ़ोन में भी और लैपटॉप में भी। Okay, and your device are paired, continue. अब हमें यहाँ पे कुछ परमिशंस करने हैं ताकि आप कॉन्टैक्ट्स वगैरह देख पाएँ। तो हम लोग यहाँ पे सेंड परमिशन पे क्लिक करेंगे एंड यहाँ पे अलाउ कर देंगे एंड यहाँ पे अब हमारा कॉल हिस्ट्री भी आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे आएगा आपको कनेक्शन ऑप्टिमाइजेशन का ऑप्शन, तो आप इसे इनेबल कर देंगे, allow sync over mobile data and when I am not connected to WiFi. Okay, and उसके बाद ये सिंक शुरू हो जाएगा, जिसके बाद आपका सारा डेटा आ जाएगा। ओके, ये देखिए मेरा पूरा नंबर आ गया यहाँ पे, जो जो नंबर मैंने डायल किया है। सो, यहाँ पे देख सकते हैं कॉल्स है, इसके बाद यहाँ पे मैसेजेस है, जहाँ पे मैसेजेस भी देख सकता हूँ। इधर में मेरे फ़ोटोज़ है, जहाँ से फ़ोटोज़ वगैरह भी आ जाएगा। सो, अब हमें क्या करना है, बेसिकली यहाँ पे आता है finish setting up your notification. तो आपके फ़ोन के नोटिफिकेशन आए आपके पीसी में, उसके लिए यहाँ पे आप open settings on mobile device पर टैप करेंगे, यहाँ पे आपका सेटिंग खुल जाएगा एंड यहाँ पे लिंक टू विंडोज़ जो ऐप है इसमें जाएंगे एंड इसे आप अलाउ नोटिफिकेशन एक्सेस का ऑप्शन दे देंगे एंड टिक कर देंगे अगर आपका कोई भी परमिशन पूछे एंड यहाँ पे ओके कर देंगे। सो या ये हमने यहाँ पे ओके कर दिया। अब ये हमारा हो गया कि नोटिफिकेशन का भी परमिशन मिल गया। जी हाँ, एंड्रॉयड में थोड़ा ज़्यादा सेटअप करना पड़ता है परमिशन वगैरह एंड लहसुन प्याज बहुत सारा। तो यहाँ पे जो भी मेरा नोटिफिकेशन होगा वो भी यहाँ पे अभी सिंक होकर के आ जाएगा। अब एक और काम आपको कर लेना है ताकि आपका फ़ोन और भी बेहतर तरीके से लिंक रहे पीसी से, तो आपको इस एप्लीकेशन के सेटिंग्स में चले जाना है एंड यहाँ पे ऑप्शन मिलता है let app run in the background, आपको इसे इनेबल कर देना है, कंटिन्यू करना है एंड नो रिस्ट्रिक्शंस कर देना है, यानी कि ये जो एप्लीकेशन है ये बैकग्राउंड में काम करता रहे। ठीक है, तो ये हो गया अब हमारा enabled. Now let setup something more. Okay, यहाँ पे अनलॉक ऑल फीचर्स का ऑप्शन है, इस पे हमें टैप करना है एंड यहाँ पे हमें गेट स्टार्टेड पे टैप करना है एंड यहाँ पे हमें क्लोज कर देना है। एंड वन लास्ट काम आप ये कर दीजिए कि लिंक टू विंडोज़ जो है इसे जो है आप यहाँ पे रिसेंट्स में लॉक कर दीजिए ताकि ये कभी बंद ना हो, ताकि कनेक्शन कभी टूटे नहीं। तो बस हो गया, अब आप बैकग्राउंड में भी जा सकते हैं। तो अब हम लोग इस एप्लीकेशन को सिंपली इधर रख सकते हैं साइड में एंड फ़ोन को ये कर सकते हैं स्क्रीन ऑफ, एंड यहाँ पे हम लोग अपने फ़ोन के डेटा को डायरेक्टली देख सकते हैं। तो ये रहा मेरा नोटिफिकेशन, कुछ कुछ नोटिफिकेशन आया हुआ है, जैसे कि यहाँ पे ट्विटर से नोटिफिकेशन आया हुआ है, एक्स से, इधर हमारा पे लिंक टू विंडोज़ का है अपना नोटिफिकेशन, सिस्टम यूआई का कुछ नोटिफिकेशन। यहाँ से हम लोग डीएनडी मोड में फ़ोन को डाल सकते हैं। यहाँ से हम लोग जो है वॉल्यूम को ऑफ ऑन यानी कि साइलेंट मोड में डाल सकते हैं। यहाँ से म्यूज़िक के वॉल्यूम को जो है ऑन ऑफ कर सकते हैं अगर हम म्यूज़िक चला रहे हैं तब। यहाँ से हम अपने फ़ोन के फ़ोटोज़ वगैरह को सीधा एक्सप्लोर कर सकते हैं, डायरेक्टली इस फ़ोटोज़ को खोल के देख सकते हैं कि क्या क्या फ़ोटोज़ है हमारे पूरे गैलरी में। यहाँ पे हमारा मैसेजेस देख सकते हैं, यहाँ पे हम अपने कॉल्स वगैरह देख सकते हैं जो कि नंबर कॉन्टैक्ट से सिंक होकर के आएगा। तो यह है दोस्तों पूरा का पूरा। लेकिन अब इस फ़ोन लिंक का ये भी फ़ायदा है कि आप जो है कॉल रिसीव कर सकते हैं। तो जो कॉल मेरा इस फ़ोन पे आएगा वो कॉल मैं डायरेक्टली अपने लैपटॉप पे रिसीव कर सकता हूँ। चलिए वो भी मैं दिखाता हूँ। तो बस अब कुछ नहीं, इस एप्लीकेशन को मैं बंद भी कर सकता हूँ, no problem. And let's try calling. So you can see कि कॉल मेरा इस फ़ोन पे आ रहा है, बट यहाँ पे आप देख सकते हो कि कॉल जो है, अब मैं यहाँ से एक्सेप्ट भी कर सकता हूँ। हेलो, ओके, दोनों फ़ोन पास में ही है इसलिए आवाज़ जो ऐसा हो रहा है। यहाँ से हम लोग कॉल ले सकते हैं। ओके, सो यहाँ पे अगर आप कोई म्यूज़िक प्ले कर रहे हो तो उसे भी आप यहाँ पे पॉज कर सकते हो या नेक्स्ट कर सकते हो यहाँ पे दिए गए बटन की मदद से। तो या तो आपको जब फ़ोन में म्यूज़िक प्ले पॉज करना हो, आप फ़ोन साइड में रखे हुए हो तो आपको ज़रूरत नहीं है मतलब बार बार फ़ोन उठाने की, आप पीसी से कर सकते हो। अब मान लीजिएगा इस मैं अपने फ़ोन पे कोई वेब पेज ब्राउज़ कर रहा हूँ, कोई इंटरनेट का वेबसाइट, एंड मुझे इस फ़ोन की वेबसाइट को अब अपने पीसी में खोल के देखना है। तो सिंपल हम लोग थ्री डॉट बटन पे टैप करेंगे, ये क्रोम है बेसिकली, लेकिन फिर भी यहाँ पे शेयर पे टैप करेंगे एंड उसके बाद यहाँ पे ऑप्शन आएगा मोर में जाएंगे एंड यहाँ पे मिलता है लिंक टू विंडोज़। तो हम लोग लिंक टू विंडोज़ को टैप करेंगे एंड उसके बाद ये जो है पूछेगा कौन सा विंडोज़ पे, अगर आप दो तीन विंडोज़ रखे हुए हो तो अलग अलग ऑप्शन आ जाएगा, मेरा एक ही है। इस लैपटॉप पे टैप करेंगे एंड उसके बाद ऑटोमेटिकली ये लिंक खुल जाएगा जो है मेरे लैपटॉप में। <laughs> फाइनली गाइज यहाँ पे विंडोज़ में होता है विजेट्स, तो आप यहाँ पे नीचे टैप करोगे विजेट्स वाले बटन पे एंड इसके बाद यहाँ पे आपको मिलता है विजेट्स, यहाँ पे आप प्लस टैप करोगे, यहाँ पे फ़ोन लिंक दिया गया है इस पे टैप करोगे, ये आपका फ़ोन लिंक का विजेट आ जाएगा। आप इसे यहाँ पे पिन कर दो, जैसे ही आप पिन करोगे तो आप देखोगे कि यहाँ पे आपका फ़ोन लिंक का विजेट आ जाएगा। तो आप यहाँ से डायरेक्टली जो है नोटिफाइड रह सकते हो अपने फ़ोन के बारे में, चाहे वो नोटिफिकेशन हो या कुछ भी हो, तो आप यहीं विजेट से चेक कर सकते हो। वैसे यहाँ विजेट से तो चेक कर ही सकते हो, वो अलग बात है, लेकिन इससे बेहतर मुझे लगता है कि यहाँ पे आपके विंडोज़ के ये जो नोटिफिकेशन पैनल है यहीं पे आपका नोटिफिकेशन आ जाता है फ़ोन का, तो यहाँ से भी आप कर सकते हो। लेकिन यहाँ से आप ज़्यादा चीज़ें देख सकते हो, जैसे कि ब्लूटूथ ऑन है, वाईफाई एंड बैटरी, ये सब चीज़ें जो है आप यहाँ पे देख सकते हो। आप चाहो तो इसका साइज़ को भी लार्ज कर सकते हो फॉर मोर मतलब ज़्यादा ज़्यादा के लिए, ठीक है, ओके, ज़्यादा स्पेस के लिए। सो गाइज़ ये था एक तरीका जिससे आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन को लिंक कर सकते हो अपने विंडोज़ के लैपटॉप से। एंड जी हाँ, ये आईफोन पे भी काम करता है। अगेन आईफोन पे थोड़ी सी लिमिटेड फंक्शनैलिटी होगी। एंड ये फंक्शन करके ऐसा नहीं है कि आपका जो एंड्रॉयड है और विंडोज़ उसके बीच में बहुत ही ज़बरदस्त जो है मतलब पेयरिंग होगा, ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ हद तक यूज़फुल हो जाएगा। एंड मेरे लिए सबसे ज़्यादा यूज़फुल ये होता है कि कई बार मैं जब अपने लैपटॉप पे काम करते रहता हूँ और मेरा जो फ़ोन है वो कहीं दूर रखा रहता है, तो कॉल वॉल आता है तो मुझे फ़ोन के पास जाना नहीं पड़ता, सारा कॉल मैं इसी से रिसीव कर लेता हूँ, इसी का माइक, इसी का स्पीकर या ईयरफोन लगा रहता तो ईयरफोन से। तो ईज़िली मैं लैपटॉप पे बैठे बैठे चाहे व्हाट्सएप का कॉल हो, चाहे वो मैसेजेस हो, चाहे वो कुछ भी हो, ईज़िली मैं यहीं से कंट्रोल कर पाता हूँ, तो फ़ोन मुझे देखना नहीं पड़ता। तो इसके लिए मैं सबसे ज़्यादा यूज़फुल मान, मानता हूँ। प्लस इसमें हम लोग लैपटॉप से ही कॉल लगा सकते हैं या मैसेज का रिप्लाई दे सकते हैं, ये सब भी बहुत अच्छी चीज़ है। अब जो लोग इसे आईफोन के इंटीग्रेशन से कंपेयर करने जाएंगे तो देखो भाई, एप्पल अपना मैक ओएस और आईफोन खुद ही बनाता है, तो उनका इंटीग्रेशन ज़्यादा बेटर होना ही है बिल्कुल। बट विंडोज़ इतना अच्छा अचीव कर पा रहा है एंड्रॉयड को लिंक करके, ये भी तारीफ़ के काबिल है। तो जी हाँ, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी अगर आपको अच्छा लगा वीडियो तो लाइक कीजिएगा वीडियो को, शेयर कीजिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you, bye bye, thank you.